और अब कुछ खबरें जिलों से। दुर्ग स्थित दाऊ वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर एनपी दक्षिणकर को रक्षा मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय कैडेट कोर में कर्नल की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। वे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से इस रैंक को प्राप्त करने वाले एकमात्र कुलपति हैं। उन्हें यह सम्मान एनसीसी के group commander brigadier A K Das द्वारा प्रदान किया गया। कर्नल की मानद उपाधि प्राप्त करने के बाद कुलपति डॉक्टर एनपी दक्षिणकर ने कहा कि एनसीसी के माध्यम से छात्रों में देशभक्ति की भावना पैदा करना उनका सबसे बड़ा लक्ष्य रहा है। रायपुर के कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे ने जिले के चार गांवों का दौरा कर वहाँ लोगों की समस्याओं और मांगों की जानकारी ली। उन्होंने धरसीवा विकासखंड के बरौदा, बरबंदा, पथरी और नीलजा गाँव में आंगनबाड़ी केंद्रों और स्कूलों का निरीक्षण किया। इस मौके पर कलेक्टर ने स्थानीय जनप्रतिनिधियों से सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की प्रगति के बारे में चर्चा भी की। अपने भ्रमण के दौरान कलेक्टर ने इन सभी गाँवों में संचालित गौठानों की गतिविधियों के बारे में भी किसानों और ग्रामीणों से पूछताछ की। कलेक्टर ने स्थानीय लोगों से कहा कि गौठानों के माध्यम से लोगों की आजीविका से संबंधित गतिविधियों का विस्तार किया जाए। उन्होंने गौठानों के जरिए नए लोगों को रोजगार उपलब्ध कराने का भी सुझाव दिया। राजनांदगांव की भारोत्तोलन खिलाड़ी ज्ञानेश्वरी यादव के सम्मान में नगरपालिका द्वारा एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर ज्ञानेश्वरी यादव को प्रतीक चिन्ह और श्रीफल के साथ इक्कीस हजार की सम्मान राशि भेंट की गई। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए नगर निगम आयुक्त डॉक्टर आशुतोष चतुर्वेदी ने कहा कि नगर निगम द्वारा खेलों को प्रोत्साहित करने के लिए इस बार के बजट में विशेष प्रावधान किया गया है। उन्होंने कहा कि ज्ञानेश्वरी यादव जैसी खिलाड़ियों को सम्मानित करने से जिले की उभरती प्रतिभाएं भी निश्चित रूप से प्रेरित होंगी।